हेलो नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त किर्शन कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना यूटूब चैनल कंप्यूटर ग्यानगू दोस्तों एक वीडियो आपके लिए बहुत ही जरूरी वीडियो है यह और आप काफी दिन से यह सोत रहे हुए कि भई ऐसा को आपको इंस्टॉल करना है किस आपको हर एक चीज बारी किसे समझने को मिलेगी वह सब चीजे इस वीडियो में होने वाली है आप कुछ मेरे दोस्त ऐसे हैं जो बहुत दिनों से टाइपिंग कर रहे हैं लेकिन उनकी स्पीड नहीं बन रही है स्पीड धीरे-धीरे कम होती जा रही है या फिर स्पीड बनी नहीं रही है तो दोस्तों उसके पीछे क्या कारण है उनकी टिप्स और ट्रिक्स मां आपको बताने वाला हूँ और वो सॉप्ट्वेर भी मैं आपको देने वाला हूँ जिस सॉप्ट्वेर से आप अपनी टाइपिंग को बहुत ही आपको देखने को मिलते हैं कंप्यूटर से रिलेटेड तो दोस्तों सस्क्राइब करने के लिए आपको यहाँ पे नीचे दिखाई दिरा वर सस्क्राइब बटन उसको आपको दबा देना है रेड कलर में लिखा हूँ है सस्क्राइब अगर आप पौन हिंदी में चलाते हो तो लिखा हूँ है सदेश्यता उसको आपको दबा देना है और साथ में एक गंटी का निसान आएगा उसको आपको दबाते समय ओल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करना है ताकि हमारी वीडियो आपसे मिसना हो और सबसे पहले आप तक हमारी वीडियो पहुंच जाए तो दोस्त तो आपको जो है टाइपिंग सोफट्वेयर के बारे में हम बताएंगे टाइपिंग सोफट्वेयर में कौन कौन से सोफट्वेयर जो हैं वो आपके लिए बेस्ट रहेंगे कौन से सोफट्वेयर आपके लिए बेस्ट हो सकते हैं टाइपिंग स्पीड बढ़ाने के लिए तो उनके बारे में हम बात करने वाले हैं सबसे बेस्ट software जो होता है वो कौन सा होता है और उसके अंदर हम क्या क्या कर सकते हैं तो इनके बारे में हम बात करने वाले हैं सबसे पहले software की अगर हम बात करें सबसे पहला जो top software है मेरी नजर में वह हमारा हो रहे हो टॉप सब्टेयर रहेगा टाइपिंग मास्टर आपने सुना भी होगा इसका नाम अगर आपने टाइपिंग की है कभी पहले तो पहला जो सब्टेयर हमारा रहेगा टाइपिंग मास्टर टाइपिंग मास्टर जो है आप यहां पर देख सकते हो किस तरीक जा रही है कहां पर आपकी finger अगर wrong side जाती है तो आपको पता चल जाता है typing master में दूसरी इसको जो है beginners भी यूज में ले सकते हैं और learner भी ले सकते हैं जैसे मान लोग अभी सीख रहे हैं दीरे दीरे और beginners जो थोड़ा बहुत आता है उनको वो भी इसको जो है काम में ले सकते हैं तीन नमबर अगर इसकी विश्यस्था की बात करें तो तीन नमबर इसमें आता है real जो समय में आपके जो analytics है जो आपकी जो progress report होती है जो typing की speed कितनी है कितने वर्ट्स आपने गलत किये हैं कितने words आपने सही किये हैं वो आप इसके अंदर real time में देख सकते हो analytics करके next की अगर इसके अंदर बात करें next विशेस ता इसकी यह उती है कि इसके अंदर आप जो है typing test भी दे सकते हो अगर आप typing test देना चाहूद तो और इसके अंदर यह कुछ खूबिया हैं अगर आप इसे install करोगे यूज करोगे तो आपको और ज्यादा बेटर लगेगा यह अनुभव इसका तो आप इसे install करके यूज कीजिएगा next दो नंबर पर हमारा software आता है वो आता है type C type C हमारा software है वहती अच्छा software है जिसके अंदर आप जो है काम कर सकते हो इसके अंदर दोस्तों आपको जो है lesson video मि मिलेंगे आपको और इसमें आपको gaming typing भी include मिलेगी अगर आप gaming typing इसके अंदर करना चाहते हो तो type C software में आप कर सकते हो next दिशानेश्देश जो इसके होते हैं वो आप easily guide करेगे आपको पूरा पूरा guidance आपको मिलेगी इसके अंदर सब कुछ आपको इसके अंदर मिलने वाल बहुत ही अच्छा advanced level का है और इसके अंदर comparison भी आप कर सकते हो select करके time and star कितने time पर आपने कितना क्या क्या वो सब आप इसके अंदर कर सकते हो तो दोस्तों यह हमारा दूसरा number का software था top software है type से तीसरे software की अगर हम बात करें तीसरा software हमारा रहेगा rapid typing यह software भी बहुत आप इसके अंदर practice कर सकते हो फिर इसके अंदर बात आती है real time progress की, जो performance होती है आपकी software के अंदर work का performance होता है जो आपने किया है जो आपने typing किया है उसका time कितना लिया आपने Delft किये वो सब आप इसके अंदर check कर सकते हो दोस्तो ये हमारे कुछ 300 वियर थे जो कि बहुत top सप्वियर हैं जो आप अपने typing श्पीड में बढ़ाने के लिए काम में ले सकते हो अब हम बात कर लेते कुछ tips की देखें दोस्तो tips की अगर हम बात करें तो tips में सबसे पहला तो मतलब यही होता है कि आपको जो है typing के अंदर full confidence के साथ मैं typing करनी है यह नहीं होना चाहिए आपके मन में कि मेरे से typing नहीं होगा मेरे तो हाथों में दर्द हो रहा है तो यह नहीं होना चाहिए अगर आपको थोड़ा बहुत दर्द होता है अंगली set होने में तो दोस्तों आप उसको सैट कीजिए दर्द को थोड़ा सैने की छमताल लीजिए अपने सरीर में आप अगर थोड़ा बहुत अंगलियों में दर्द होता भी है तो आप उसको सैन कीजिए तो आपका जो है अंगली सैट हो जाएगा कीबोर्ड पे पहली टिप्स हमारी ये रहेगी दूसरी टिप्स दोस्तों आपकी ये होती है कि आप जब भी टाइपिंग करने बैठते हो और आप से गलती हो जाती हो तो आप उसे बैक स्पेस से कट करते हो ये आपकी सबसे बड़ी गलती होती है आपको कभी भी वर्डों को बैक स्पेस से कट नहीं करना है. टाइपिंग करते समय. अगर आप backspace का ज़्यादा यूज़ करते हैं. तो आप कभी भी अपनी typing speed नहीं बढ़ा सकते हो. ये हमारे दूसरी tips रहेगी. तीसरी tips की अगर मैं बात कर'llओ. तो तीसरी टिप्स हमारी यह रहेगी, कि आप जब भी typing करते हो, तो typing करने के तुरंत बाद ही आप एक lesson MS Word में type जरूर करें, कुछ इस तरीके से आपको lesson type करना है, और ये lesson आपको typing करने के बाद भी करना है, और उसके बाद जब आप next day आते हो typing करने के लिए, तो next day जब आप करते हो, तो सबसे पहले आपको MS Word में lesson type करना है, उसके बाद में आपको file में चले जाना है, file में जाने के बाद आपको property में click करना है, property में जैसे ही आप click करते हो, तो आपको timing बता देगा कि भी कितने time में, आपने कितने words type किये हैं, ये जो आपको यहाँ पर इस तरीके से MS Word का भी यूज़ करना है ज्यादा से ज्यादा ताकि आपको जो है अच्छे तरीके से टाइपिंग स्पीड बढ़ सकें अब दोस्तों ये मेरी तीन टिप्स थी जो है कि आपके लिए पाउरफुल साबीत हो सकती है अगर आप इसे इमानदारी से फोलो करते हो तो आपकी टाइपिंग जो है तीस या चालिस दिन में अच्छी टाइपिंग आपकी बन जाती है अगर आप मैनत और भी जादा अगर मैनत करते हो इन तीनों कंडिशन के साथ में तो आपकी टाइपिंग अच्छी बन जाएगी तो दोस्तो ये था वीडियो और आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों को सेर कीजिए और कमेंट करके हमें बताइए कि इसके उपर अगर और भी वीडियो आपको चाहिए तो दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही तब तक आप खुश रही है मोज में रही है और मस्ती में रही है थैंक यू